हेलो स्टूडेंट्स, आज की हमारी Worksheet है Worksheet नंबर 24 और ये class 10 Social Science के लिए है। और आज के Worksheet में हम लोग सबसे अच्छी बातें हैं जो कि भारत में अखाद्य फसलें, पिछले Worksheet में हम लोगों ने खाद्य फसलों के बारे में जाना था और नकदी फसलों के बारे में जाना था। तो आज के Worksheet में हम लोग अखाद्य फसल मतलब वैसी फसलें जिनको खाई नहीं जाती हैं, ये खाने के काम में नहीं आती हैं, तो इस फसल के बारे में हम जानेंगे जिसको कि अखाद्य फसल बोलते हैं। तो इसके तहत सबसे पहले हमको जानना है रबड़ के बारे में। यहाँ आप देख रहे हैं कि इस कॉलम में फसल के नाम दिए गए हैं। यहाँ उगाने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ, उसके मुख्य उत्पादक राज्य और इसमें है उत्पादन में विश्व में भारत का स्थान। तो एक एक करके हम इन फसलों के बारे में जानते हैं। आइए रबड़ के बारे में जानते हैं। रबड़ के बारे में कहा जा रहा है कि रबड़ भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है। भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल का मतलब ये हुआ कि भूमध्य रेखा के आसपास जो वातावरण होता है उस वातावरण के लिए रबड़ अनुकूल फसल है। इसे 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान और नम एवं आर्द्र जलवायु चाहिए। हम सभी जानते हैं कि भूमध्य रेखा के आसपास जो है, जैसे मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी के बीच में ये भूमध्य रेखा है, तो इसके आसपास मतलब कि यहाँ, ठीक ना, इन क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और बारिश भी बहुत ज़्यादा होती है। प्रतिदिन दोपहर के बाद इन क्षेत्रों में बारिश हो ही जाती है। तो इसलिए भूमध्य रेखा, ये ये जो आपका भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा, तो इसके आसपास के क्षेत्र में 200 सेंटीमीटर की वर्षा हो जाती है और टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है, क्योंकि सूर्य की किरणें यहाँ बिल्कुल सीधी पड़ती हैं। ठीक है, तो ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र का के आसपास इसके अनुकूल मौसम रहता है। और इसके लिए उत्पादक राज्य हैं केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय की गारो पहाड़ियाँ। मेघालय की गारो पहाड़ियाँ को सिर्फ आप छोड़ दीजिए तो बाकी के इन सारे क्षेत्रों के बारे में आप देख रहे हैं कि ये सभी भूमध्य रेखा के नज़दीक हैं और दक्षिण भारत के अंश हैं जो कि भूमध्य रेखा से काफ़ी नज़दीक पड़ता है, तो इसलिए इन सभी राज्यों में रबड़ का उत्पादन होता है। और इन सभी राज्यों में भी सबसे ज़्यादा रबड़ का उत्पादन केरल में होता है। इस बात को हम हमेशा ध्यान में रखेंगे। सभी राज्यों में तो होता ही है, अगर भारत में कहा जाए कि भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है तो वो केरल में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। लेकिन विश्व में उत्पादन में विश्व में भारत का क्या स्थान है?
तो रबड़ के उत्पादन में, उत्पादक देशों में विश्व में भारत का पांचवा स्थान है, इस चीज़ को हमें याद रखना है। और दूसरी फसल है कपास। आइए कपास के बारे में ही जानते हैं कपास क्या होता है। तो कह रहा है दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में काली मिट्टी इसके उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है। भारत का जो दक्कन का पठार है, तो दक्कन के पठार की स्थिति आप समझ लीजिए। मान लीजिए ये आपका भारत का मैप है, सॉरी थोड़ा इसको जल्दी जल्दी मैंने ड्रॉ कर लिया है, ठीक। ये अगर भारत का मैप है तो भारत का जो ये वाला जो क्षेत्र है, ये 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 क्षेत्र दक्कन का पठार कहलाता है, दक्कन का पठार। तो इन क्षेत्रों में जो राज्य हैं उन राज्यों में कपास का उत्पादन, ठीक ना, कपास का उत्पादन ज़्यादा होता है। तो आइए देखते हैं कौन कौन से राज्य हैं इसमें। तो देख लीजिए, करा दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में, मतलब कि वहाँ आर्द्रता कम होती है और काली मिट्टी इसके उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है, मतलब कि कपास के उत्पादन के लिए काली मिट्टी काफ़ी उपयुक्त मानी जाती है। उच्च तापमान, इसके लिए भी टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए और हल्की वर्षा होनी चाहिए और 210 दिन पाला रहित दिन, मतलब कि पाला नहीं पड़ना चाहिए, ठंड नहीं पड़नी चाहिए और खिली धूप की आवश्यकता होती है। तो इन सभी परिस्थितियों में कपास का उत्पादन होता है और ये महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में होता है। जैसा कि हमने मैप में दिखाया है कि इन सभी क्षेत्रों में कपास का उत्पादन ज़्यादा होता है और कपास उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है, ठीक ना। कपास उत्पादन में भारत में का विश्व में क्या स्थान है, ये थर्ड नंबर पर आता है। इससे ज़्यादा दो और देश हैं जो कि कपास का उत्पादन करते हैं और इसके सबसे पहले साक्ष्य सिंधु घाटी सभ्यता में मिलते हैं। कपास से सूती वस्त्र का निर्माण होता है, कपास से सूती वस्त्र का निर्माण होता है और सूती वस्त्र का जो उदाहरण है वो सिंधु घाटी सभ्यता में, मतलब आज से लगभग पाँच हजार साल पहले, ठीक ना, साल पहले भी सूती वस्त्र का उपयोग होता था, ठीक। इसका प्रमाण हमको सिंधु घाटी सभ्यता से मिला है। आप लोगों ने हिस्ट्री में सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा होगा तो आप समझ सकते हैं कि सूती वस्त्र और कपा कपास का जो इतिहास है हमारे देश में कितना पुराना है। नेक्स्ट है जूट। जूट की फसल बाढ़ के मैदानों में जल निकासी वाली उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है। उर्वरक मिट्टी का ये क्या आ, मतलब हुआ कि बाढ़ के मैदानों में जलोढ़ मिट्टी आती है। जलोढ़, आपने मिट्टी के बारे में पिछले Worksheet में जाना है। जलोढ़ मिट्टी मतलब ऐसी मिट्टी होती है जो पानी द्वारा बहा कर लाई जाती है और इस मिट्टी में उर्वरता काफ़ी अधिक होती है, ठीक ना। ये उर्वरक मिट्टी होती है और इसमें पोषक तत्व काफ़ी अधिक होते हैं। तो इन्हीं मिट्टी में जूट का उत्पादन होता है और इसे बढ़ने के लिए उच्च तापमान, मतलब इसके लिए भी हाई टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। हाई टेम्परेचर का मतलब 100 डिग्री 200 डिग्री नहीं, मतलब 25 डिग्री से ऊपर का टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक ना। तो उस तरह का तापमान जूट के लिए होना चाहिए। और पश्चिम बंगाल में जूट का उत्पादन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और पश्चिम बंगाल से सटे बिहार के भी कुछ जिलों में जूट का उत्पादन होता है। असम में, उड़ीसा में प्रमुख जूट उत्पादक राज्य हैं इसके लिए, ठीक। और जूट उत्पादन में भारत का विश्व में पहला स्थान है, ठीक ना। जूट को सुनहरा रेशा भी कहा जाता है, इसलिए क्योंकि जूट से बहुत सारे पदार्थ बनते हैं जो कि हमारे उपयोग में आते हैं। जैसे जूट से बोरा बनता है जिसमें कि खादान पैक किए जाते हैं या और भी सामान, और थैले भी बनते हैं, मतलब ये पैकिंग के सामानों में इसका उपयोग होता है। तो इस तरह से इसको हम लोग सुनहरा रेशा बोलते हैं। और उसकी उच्च लागत के कारण कृत्रिम रेशों और पैकिंग सामग्री विशेषकर नायलॉन की कीमत कम होने के कारण बाजार में इसकी मांग कम हो रही है। जूट से सामान बनाने के लिए बहुत बड़े-बड़े मशीनों की आवश्यकता होती है, मिलों का निर्माण करना पड़ता है और उसमें बहुत से मजदूर खटते हैं, काम करते हैं, जिसकी वजह से इसकी लागत काफ़ी अधिक हो जाती है और इस अधिक लागत होने की वजह से ये कुछ महंगा हो जाता है। और बाज़ार में विशेष करके नायलॉन आ गया है, प्लास्टिक आ गया है, तो इन सबों के पैकिंग सामग्री जो है काफ़ी सस्ते होते हैं। तो सस्ते पैकिंग सामग्री मिलने की वजह से जूट की पैकिंग सामग्री काफ़ी महंगी हो जाती है, तो इसीलिए इसका मांग कम हो गया। कोई भी चीज़ जब महंगा हो जाता है तो उसका मांग कम हो जाता है। अब नेक्स्ट है प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधार। प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधार। प्रौद्योगिकी मतलब कि टेक्निकली सुधार किया गया और कुछ संस्थागत सुधार भी किया गया इस फसलों को बढ़ाने के लिए। तो कह रहा है कि सुधार की तत्काल आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधारों के अभाव में लगातार भूमि संसाधन के प्रयोग से कृषि का विकास अवरुद्ध हो जाता है। होता क्या है कि अगर आप एक ही खेत पर बिना किसी नई तकनीक के पुराने ढंग से अगर आप खेती कीजिएगा तो इसकी फसल क्षमता जो है, उत्पादन क्षमता कम हो जाती है। तो इसीलिए भारत में उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए कुछ प्रौद्योगिकीय सुधार किया गया और कुछ संस्थागत, कुछ संस्थाओं का निर्माण किया गया कि इन खेतों के उत्पादन क्षमता को कैसे बढ़ाया जाए तथा इसकी गति मंद हो जाती है। मतलब कि अगर नई तकनीक नहीं लगाई जाए और नए ढंग से इस पर काम नहीं किया जाए तो फसलों की उत्पादन गति मंद हो जाती है। और बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए यह एक मुख्य चुनौती है, ठीक ना। जब हमारे यहाँ जनसंख्या बढ़ रही है तो हमारे यहाँ फसल भी बढ़ने चाहिए।
इसलिए सरकार ने निम्नलिखित प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधारों की शुरुआत की है। कौन कौन सी प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधार है, आइए इसको देखते हैं। तो पहला है हरित क्रांति एवं श्वेत क्रांति, ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत। तो 1960 के दशक में 1960 के दशक में स्वामीनाथन वैज्ञानिक थे, एम एस स्वामीनाथन, ठीक ना, तो स्वामीनाथन जी और नॉर्मन बोरलॉग थे। इन दोनों लोगों ने मिल करके, खास करके भारत में एम एस स्वामीनाथन का श्रेय माना जाता है, इन लोगों ने हरित क्रांति की शुरुआत की और गेहूं के उत्पादन को इससे बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला और भारत में फसलों के उत्पादन दर में गेहूं के नए नए बीज आए, उसमें रासायनिक खादों का प्रयोग किया गया। तो इस सब की वजह से हरित क्रांति होने की वजह से फसल के उत्पादन में आशातीत बढ़ोतरी हुई और बहुत ज़्यादा मात्रा में फसलों के उत्पादन होने लगे। तो ये हरित क्रांति हमारे यहाँ सफल हुई। और दूसरी है श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति मतलब दुग्ध उत्पादन में, दुग्ध उत्पादन, ठीक। तो दुग्ध उत्पादन में ऑपरेशन फ्लड शुरू हुआ और इसकी भी क्रांति की गई। तो जो हमारे यहाँ लोकल गायें थीं, लोकल गायें कम दूध करती थीं, तो इन लोकल गायों को विदेशी नस्ल के गायों के साथ संकर किया गया और इससे जो गायें उत्पन्न हुई वो अब बहुत ज़्यादा दूध देती हैं। तो इस तरह से हमारे यहाँ दूध का उत्पादन भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो ये सभी सुधार खेती में संस्थागत और प्रौद्योगिकीय सुधार किए गए। और जोतों की चकबंदी, जोतों की चकबंदी का अर्थ क्या होता है कि मान लीजिए अगर ये कोई गांव है और इस गांव में छोटे छोटे खेत हो गए हैं, जब लोगों के घरों के बीच बंटवारा होता है तो खेत जो हैं वो छोटे छोटे हो जाते हैं। तो सरकार क्या करती है, किसी का खेत यहाँ पर पड़ेगा, फिर उसी का छोटा सा भाग यहाँ पर पड़ेगा, फिर उसी का छोटा भाग यहाँ पर पड़ेगा। तो सरकार क्या करती है कि चकबंदी के माध्यम से इन सभी एक ही गांव में अगर चार जगह किसी का छोटा छोटा भाग है तो उसको एक जगह बड़ा भाग दे देती है, फिर दूसरे को दूसरे जगह बड़ा भाग दे देती है। तो इस तरह से बड़े बड़े खेत हो जाते हैं और बड़े बड़े खेतों में खेती करना आसान हो जाता है। तो इसी को चकबंदी बोला जाता है, मतलब चक, बड़े बड़े चक बना दिए जाते हैं। तो इन खेत, बड़े बड़े खेत होने की वजह से खेती करना आसान हो गया और फसलों की पैदावार में बढ़ोतरी हो जाती है। तो ये चकबंदी की व्यवस्था सरकार के द्वारा की गई। और सहकारिता मतलब कोऑपरेटिव सिस्टम, कोऑपरेटिव सिस्टम में बहुत सारे किसान मिल करके एक सहकारिता बनाते हैं, कोऑपरेटिव बनाते हैं और उसमें कुछ पैसा जमा करते हैं और जो कि आवश्यकता पड़ने पर दूसरे किसानों को उससे ऋण दिया जाता है और बीज वगैरह उपलब्ध करवाया जाता है, खाद और उर्वरक उपलब्ध करवाया जाता है, जिससे कि फसल के उत्पादन में बहुत सहायता मिलती है और फसल के उत्पादन बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जमींदारी आदि समाप्त करने को प्राथमिकता दी गई और जमींदारी प्रथा को भी समाप्त कर दिया। बड़े बड़े जमींदार जो बड़े बड़े ज़मीन के टुकड़े लेकर के बैठे रहते थे और उस पर खेती नहीं करते थे, तो उस जमींदारी प्रथा को समाप्त करके उन खेत के टुकड़ों को छोटे किसानों के बीच बांटा गया और वो छोटे किसान उन सारे खेतों में खेती करना शुरू किए, जिससे कि हमारे यहाँ फसल के पैदावार में वृद्धि हुई।
तो ये सभी सुधार सरकार के स्तर पर किए गए। और नेक्स्ट है व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम शुरू किया गया। भूमि विकास कार्यक्रम के अंतर्गत नहरें खुदवाई गई, ठीक ना, नहरों का विकास किया गया और जो परती भूमि और बेकार भूमि पड़ी हुई थी उन सभी का विकास करवा करके भी उनको खेती लायक बनाया गया, जिससे कि हमारे यहाँ खेती बढ़ गई और फसल उत्पादन में भी बढ़ोतरी हुई। नेक्स्ट है फसल बीमा का प्रावधान। फसल बीमा किसानों के हो जाने से कभी-कभी मौसम के मार की वजह से जब किसान के फसल खराब हो जाते हैं तो फसल बीमा से उनको उसके नुकसान की भरपाई हो जाती है, जिससे कि निशान किसान निडर होकर के खेती करते हैं और खेती में अपना लागत पूंजी लगाते हैं। और किसानों को कम ब्याज पर कर्ज प्राप्त करवाने के लिए, मतलब कि किसानों को सही सुलभ कर्ज सुलभ हो, मतलब कम ब्याज पर मिले, तो इसके लिए ग्रामीण बैंक समिति ये जो कोऑपरेटिव हमने जो बताया था, तो इस इस कोऑपरेटिव के माध्यम से भी किसानों को कम ब्याज पर कर्ज दिया जाता है। और बैंकों की स्थापना की गई। आपने नाबार्ड बैंक का नाम सुना होगा, ये कृषि एवं वित्त विका, विकास बैंक है, ये इससे कृषि के विकास में सहायता मिलती है। तो कम इंटरेस्ट पर कर्ज देने का काम ये नाबार्ड करता है। तो इन सभी चीज़ों की स्थापना कृषि के विकास के लिए भारत में करवाई गई। और भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी, आपने क्रेडिट कार्ड के बारे में सुना होगा, तो एक किसान क्रेडिट कार्ड भी होता है, किसान क्रेडिट कार्ड। और इस किसान क्रेडिट कार्ड पर सालाना मात्र चार प्रतिशत की दर से किसानों को ऋण दिया जाता है, जिससे कि किसान कम ब्याज पर ऋण लेकर के खेती करते हैं और फिर फसलों को बेच करके इस क्रेडिट कार्ड का पैसा बैंक को चुका देते हैं। ये साल भर के लिए ऋण होता है। तो इस तरह से किसानों को इस केसीसी से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ और फसल में भी उन्होंने समय पर उर्वरक डालना शुरू किया, समय पर सिंचाई करना शुरू किया, उनके पास पैसे आ गए, तो इससे फसल का उत्पादन बढ़ा। एवं व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा भी शुरू की गई और किसानों के लिए व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा शुरू की गई, जो कि किसानों को काफ़ी फायदेमंद साबित हुआ। नेक्स्ट है किसानों को बिचौलियों के शोषण से बचाने के लिए, बिचौलियों मतलब बीच के लोग, मतलब किसान से कम सामान पर उनका फसल खरीद लेते थे कम दाम पर और फिर उसको बाजार में ले जाकर बहुत ज़्यादा दाम पर बेचते थे। तो इस चीज़ से किसानों को बचाने के लिए सहायता मूल्य एवं कुछ महत्वपूर्ण फसलों के लाभदायक खरीद मूल्यों की सरकार घोषणा करती है, जिसको कि हम लोग न्यूनतम समर्थित मूल्य कहते हैं, ठीक ना। तो यहाँ एक और है न्यूनतम निर्धारित मूल्य, देखिए इसकी चर्चा प्रश्न में की गई है। तो इसमें क्या होता है, किसी फसल की अगर न्यूनतम निर्धारित मूल्य घोषित कर दी गई कि उन्नीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बिकेगा, तो अब कोई भी किसान से इससे कम रेट पर वो फसल नहीं खरीदेगा। तो इससे किसानों को उचित, अपने फसलों के उचित दाम मिल जाते हैं।
और उनको बहुत ज़्यादा फायदा हो जाता है। तो इस तरह से आपका जो ये Worksheet है, Worksheet नंबर 24, इसमें हम लोगों ने अखाद्य फसलें और प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधार के बारे में जाना। अब इसके प्रश्न हैं, तो आइए इनके प्रश्नों को हम लोग एक एक करके करते हैं और फिर नेक्स्ट इनके उत्तर को भी हम लोग देख लेते हैं। इसमें पहला प्रश्न है कि नीचे दो फसलें एक्स और वाई दी गई हैं, दी गई जानकारी की मदद से उनकी पहचान करें। यहाँ दो बार जानकारी लिखी गई है, और उनसे संबंधित प्रश्न के उत्तर दें। और इसमें उसका क प्रश्न है कि एक्स एक रेशे वाली फसल है जो सूखी काली मिट्टी में बेहतर उगती है। इसे उगने के लिए पाला रहित जलवायु और उच्च तापमान चाहिए। भारत के कौन से राज्य इसके प्रमुख उत्पादक हैं? तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि एक्स जो एक रेशे वाली फसल है और सूखी काली मिट्टी में बेहतर उगती है, तो इसके बारे में हमने पीछे पढ़ा है कि ये कपास है। कपास ही सूखी और काली मिट्टी में उगती है और इसके लिए पाला रहित जलवायु चाहिए और 210 दिनों तक धूप भी चाहिए। और भारत के महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश इसके प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। मतलब इन सभी राज्यों में कपास का उत्पादन अच्छे ढंग से होता है। और ख है वाई एक और रेशेदार फसल है, पर यह जमीन में नहीं उगती बल्कि कीड़े के कोकुन से प्राप्त होती है। कोकुन एक प्रकार का बीज होता है जो मलबरी के पेड़ की हरी पत्तियों पर पलता है। मलबरी नाम का एक पेड़ होता है और उसके पत्तों पर रेस ये कीड़े होते हैं, ठीक ना, हरी पत्तियों पर। और औरतें इस रेशे से बुनी गई साड़ियां पहनती हैं। मतलब कि कह रहा है कि प्रश्न में वर्णित, इसका उत्तर होगा कि प्रश्न में वर्णित रेशा रेशम कहलाता है। मतलब रेशम जो होता है वह कीड़ों से होता है और यह रेशम के कीड़ों से तैयार होता है। इसके रेशे से बने कपड़े मुलायम होते हैं और जो रेशम मलबरी के पेड़ पर होते हैं, तो आपने मलबरी का सिल्क सुना होगा, मलबरी का कपड़ा सुना होगा। तो इस तरह से जो रेशम होते हैं काफ़ी मुलायम होते हैं और भारत में इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है। ये काफ़ी आरामदायक भी होता है। तो एक तरह से ये काफ़ी उच्च कोटि का कपड़ा होता है, रेशम का कपड़ा। तो औरतें इससे बुनी साड़ियाँ पहनती हैं, तो दूसरे का उत्तर रेशम हो जाएगा, ख का उत्तर। और दूसरा प्रश्न है, आपको क्या लगता है जूट को सुनहरा रेशा क्यों कहा जाता है? इसके दो उपयोग बताइए। भारत में इसकी मांग क्यों कम होती जा रही है?
तो इसका उत्तर है, जूट बहुत उपयोगी रेशा है, इससे बहुत प्रकार की वस्तुएं बनती है, बहुत से थैले बनते हैं, बोरे बनते हैं, पैकिंग के सामान बनते हैं, इसीलिए इसको सुनहरा रेशा कहते हैं। और इससे बोरा और थैला बनाया जाता है, लेकिन इसकी उच्च लागत और बाजार में सस्ते कृत्रिम पैकिंग सामग्री की वजह से इसकी मांग कम हो रही है। जूट का, जूट के रेशा से सामान बनाने में बड़ी बड़ी मशीनें लगानी पड़ती हैं और उसमें मजदूरों की संख्या भी बहुत ज़्यादा लगती है, तो इससे इसकी लागत क्षमता बढ़ जाती है। और बाजार में सस्ते कृत्रिम पैकिंग जैसे प्लास्टिक के कुछ सामान आ गए, नाइलॉन के आ गए हैं, तो इन सब की वजह से जूट की मांग कम हो रही है। अब है तीसरा प्रश्न, और तीसरा प्रश्न है, कह रहा है कि किशोर एक एकड़ के जमीन में, जमीन के टुकड़े पर खेती करने वाला सुल्तानपुर गांव का एक छोटा किसान है। किशोर एक लड़का आदमी है और यह एक छोटा किसान है जो कि मात्र एक एकड़ जमीन पर खेती करता है। एक एकड़ दो एकड़ पर खेती करने वाले को छोटा किसान ही कहते हैं। और आपको क्या लगता है निम्नलिखित संस्थागत सुधारों से उसकी दशा किस प्रकार सुधरी है? संस्थागत सुधार का मतलब होता है कि किसानों के सुधार के लिए जो संस्थाएं बनाई गई हैं उन्हीं को संस्थागत सुधार कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसका उत्तर क्या है। उत्तर है क, ग्रामीण बैंक एक संस्था है जो कि किसानों के लिए ही खास करके काम करती है और ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को बहुत सहायता उपलब्ध करवाती है। तो ग्रामीण बैंक से किसान को क्या फायदा है? इसका उत्तर है कि ग्रामीण बैंक सस्ते दर पर किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड, मतलब कि ग्रामीण बैंक जो किसान क्रेडिट कार्ड देता है वो मात्र चार प्रतिशत ब्याज सालाना ब्याज पर देता है। तो ये काफ़ी सस्ते दर पर किसानों को ऋण उपलब्ध करवाता है। हाँ, क्रेडिट कार्ड और ऋण उपलब्ध करवाता है, जिससे किसान अपनी खेती अच्छे ढंग से कर पाते हैं। तो ग्रामीण बैंक से किसान को ये फायदा हो गया कि सस्ते दर पर क्रेडिट कार्ड और ऋण उपलब्ध हो गया और उससे ऋण लेकर ये खेती कर लेते हैं। और दूसरा है न्यूनतम निर्धारित मूल्य। सरकार द्वारा प्रतिवर्ष न्यूनतम निर्धारित मूल्य सभी फसलों के लिए जारी करती है, मतलब सरकार करती है। और इसका फायदा यह होता है कि किसानों के अनाज की अच्छी कीमत मिलती है। अब जब सरकार किसी फसल का कीमत तय कर देती है कि वो पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल से नीचे नहीं बिकेगा, ठीक ना, उसका जो न्यूनतम समर्थित मूल्य समर्थ निर्धारित मूल्य है वो पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल होगा। तो कोई भी जब उस फसल को खरीदने जाएगा तो पंद्रह सौ रुपये से नीचे की कीमत किसान को नहीं देगा। या फिर मान लो धान की का फसल का अठारह सौ रुपया प्रति क्विंटल उसने तय कर दिया, ये कीमत हर साल बदलती रहती है और हर साल सरकार कुछ ना कुछ बढ़ा करके ही नई कीमत तय करती है। तो इससे न्यूनतम निर्धारित मूल्य होने से किसानों को ये फ़ायदा हो जाता है कि उसकी फसल कम कीमत पर नहीं बिकती है और उसकी अच्छी कीमत मिल जाती है। नेक्स्ट है फसल बीमा का प्रावधान। फसल बीमा होने से फसलों के नुकसान होने पर बीमा की राशि किसानों को प्राप्त होती है, जिससे किसानों के नुकसान की भरपाई हो जाती है। अब किसान बहुत सारा पैसा लगाकर जब फसल का उत्पादन शुरू करता है तो और बीच में बारिश आ गई या बाढ़ आ गया या फिर सूखा आ गया, तो बारिश, बाढ़, सूखा इन सबों से जब उसके फसलों का नुकसान होता है तो उसकी पूंजी भी डूबने की आशंका रहती है, मतलब उसकी लागत जो है वो डूब जाती है। लेकिन जब फसल का बीमा होता है तो सरकार द्वारा बीमित राशि किसान को दी जाती है, जिससे कि किसानों के नुकसान की भरपाई हो जाती है। तो इन सभी संस्थागत सुधारों से किसानों को बहुत लाभ होता है। फसल बीमा का प्रावधान, न्यूनतम निर्धारित मूल्य और ग्रामीण बैंक, और इन सब के कारण ही भारत में फसलों के उत्पादन में आशातीत बढ़ोतरी हुई है। तो इस तरह से आपका जो ये Worksheet के प्रश्न हैं, ये सारे प्रश्न समाप्त होते हैं। और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करेंगे।
Yeah.